केंद्र सरकार ने वर्ष 2024 में 114 मिलियन टन गेहूं उत्पादन का लक्ष्य रखा है। बढ़ती ठंड और कोहरा गेहूं की फसल के लिए वरदान बना हुआ है। ठंड का मौसम लंबे समय तक रहा तो गेहूं की बम्पर पैदावार होगी। कृषि वैज्ञानिकों ने लक्ष्य पूरा होने की उम्मीद जताई है। बता दें कि पहाड़ों पर हो रही बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों में भी ठंड लगातार बढ़ती जा रही है। एक तरफ इस ठंड ने आम लोगों का जीना मुहाल कर रखा है तो दूसरी तरफ इस ठंड ने किसानों के चेहरे पर खुशी ला दी है। ऐसे में गेहूं की फसल के लिए जितनी ज्यादा सर्दी पड़ेगी उतनी ही अच्छी होगी। अगर यदि मौसम गर्म रहेगा तो गेहूं में फुटाव नहीं होगा, गेहूं का पौधा बढ़ जाएगा और समय से पहले बाली निकल आएगी। ऐसे में बाली भी छोटी आती है और गेहूं का दाना भी कमजोर रहता है। किसानों और कृषि वैज्ञानिकों की माने तो ठंड जितनी बढ़ेगी, गेहूं की पैदावार उतनी ही अच्छी होगी। राष्ट्रीय गेहूं एवं जौ संस्थान करनाल के वैज्ञानिकों ने इस बार गेहूं के बम्पर पैदावार की उम्मीद जताई है। केंद्र सरकार ने इस बार 114 मिलियन टन गेहूं उत्पादन का लक्ष्य रखा है, जिसको लेकर कृषि वैज्ञानिक पूरी तरह आशान्वित हैं। राष्ट्रीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान के निदेशक डॉ ज्ञानेंद्र सिंह ने कहा है कि ठंड जितनी अधिक होती है, गेहूं की पैदावार उतनी ही बढ़ जाती है। बढ़ रहे कोहरे और पाले से गेहूं की फसल में फुटाव अच्छा होता है। उन्होंने कहा कि अब की बार ठंड लंबी चली है, इस गेहूं की बम्पर पैदावार होने की उम्मीद है। Bureau report, market times TV.